हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि बच्चा देते समय गाय भैंस फूल पाछा शरीर बेली नहीं दिखाएगी। बहुत इस तरह के जो आप केस फील्ड के अंदर देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर कई गाय हो या भैंस जो बच्चा देते समय उनमें शरीर दिखाना, फूल दिखाना, पाछा दिखाने की शिकायत मिल रही है, जिसकी वजह से वह कई बार एनबीए के तौर पर या उन्हें प्रॉपर नॉलेज नहीं होता है, तो आप उनमें कई तरह का या तो कोई ट्रीटमेंट करवा लेते हैं या कोई इस तरह का दे देते हैं, जिसकी वजह से उनमें उपचार होने के बजाय नुकसान उन्हें देखने को मिलता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको सही जानकारी दूंगा कि यदि आपकी गाय भैंस आप बच्चा देने वाली है, उस स्थिति में यदि आपका ये शरीर दिखाने की जो समस्या है वह है, तो आपको क्या सावधानी रखनी चाहिए और क्या देना चाहिए और क्या चीज़ बिल्कुल नहीं देनी चाहिए, ताकि आप अपने पशुओं को सेफ रख सकें, अन्यथा बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है। वीडियो जरूर लंबी होगी, लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं, पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से जानकारी दी जाती है, ताकि पशुपालक हैं या पशु उनको किसी भी तरह का कोई भी नुकसान देखने को न मिले। देखो, यदि पशु में Prolapse की शिकायत है, देखो Prolapse क्या है कि यदि लास्ट स्टेज में यदि पशु में आता है तो उस स्थिति में बहुत ज़्यादा आपको सावधानी रखनी होती है। फिर सावधानी मैं बताता हूँ, एक तो खान पीन की, खान पीन ध्यान रखना है। जो Pregnant पशु हैं, जो लास्ट स्टेज में जो ब्याने वाले हैं, जैसे दो दिन में या पाँच दिन दस दिन में, या उनकी डिलीवरी होने वाली है या पंद्रह बीस दिन में उनमें बच्चा देने वाली है, तो उस स्थिति में आपको उन्हें रात के समय ज़्यादा आहार या दाना मिश्रण पशु को नहीं देना, यानी रात के समय उसे ज़्यादा फीड सप्लीमेंट पशु को नहीं देना चाहिए। दिन में आप उन पशु को चरा सकते हैं, इस बात का ध्यान में रखना है। साथ में उसे एक इस बात का ध्यान रखें कि शाम के समय, रात के समय उसे पानी न पिलाएं ज़्यादा। इस बात का है, यदि आप उसे पानी ज़्यादा पिला देते हैं या जो बांट या दाना मिश्रण बहुत ज़्यादा मात्रा में खिला देते हैं तो सबसे ज़्यादा नुकसान उस स्थिति में देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ उन्हें कोई गर्म युक्त चीज़ें, यानी जो गर्मी करें वह चीज़ें उस पशु को बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए। एक मेन बात यह है कि उसे बैठने का स्थान, जो वहाँ पर भी यदि आप अपने पशुओं को रखते हैं, गाय भैंस है जो प्रेगनेंसी स्टेज में, लास्ट स्टेज में है, थोड़ा थोड़ा शरीर दिखा रही है, लेकिन कई बार इस तरह की स्थिति होती है कि ज़्यादा भी दिखा देती है, तो आपको क्या करना है कि उसके बैठने की जगह इस तरह से होनी चाहिए, यानी आगे का हिस्सा है वह होना चाहिए जो क्या होना चाहिए नीचे और पीछे का हिस्सा ऊपर। कहने का मतलब है कि कम से कम एक फुट का अंतर रहना चाहिए आगे और पीछे में। तो आप ऐसा करें, कुछ इस जगह बनाए कि जहाँ पर भी पशु रखते हैं आगे वाला हिस्सा थोड़ी सी मिट्टी वहाँ से निकाल दें और पीछे उस स्थान पर मिट्टी रख दें ताकि पशु बैठे तो इस तरह से बैठे ताकि पशुओं का शरीर दिखाई न दे। ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बैठने का स्थान का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि वहाँ पर यदि आप सही ध्यान नहीं रख पाएंगे तो भी पशु में Prolapse आता है। तो आगे का हिस्सा नीचे, पीछे का हिस्सा ऊपर है, इस तरह से आप उसे बैठने की जगह बनाएं। या पक्के स्थान पर यदि आप उन पशुओं को बांधते हैं तो साइड में जो पीछे वाले हिस्से हैं वहाँ पर आप गद्दे हैं जो बैठने के, उनको आप एक दो तीन जगह कर दें चारों ओर से और ज़्यादा और रख दें और फिर आप अपने पशु को बैठाएं ताकि पीछे वाला हिस्सा ऊपर हो जाए। इसी के साथ साथ आपको करना है कि लास्ट स्टेज में यदि पशु ब्याने वाला है तो उस स्थिति में उसे टांके नहीं लगवाने चाहिए, पीछे के भाग में टांके बिल्कुल नहीं लगाने चाहिए, अन्यथा भी नुकसान है। वहाँ पर आप यदि इस तरह से सावधान रखेंगे तो भी ठीक है, या फिर आप कोई इस तरह की जो आरी होती है उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं जो बांधने के लिए, वह भी आप नॉर्मल होती है ताकि आपके पशु की डिलीवरी होने वाली हो, बच्चा देने वाला हो, उसमें आप उसे खोल सकते हैं। वह तो क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा यदि पशु शरीर दिखा रहा है तब, अन्यथा उसकी भी कोई ज़रूरत नहीं होती है यदि नॉर्मल यदि पशु है तो। अब क्या करना है कि आप अपने पशुओं को एक हार्मोनल युक्त पाउडर, टेबलेट, इंजेक्शन उस स्थिति में पशुओं को भूल कर भी नहीं लगाना है। यानी प्रोजेस्ट्रोन युक्त जो हार्मोन होता है उस इंजेक्शन का भी प्रयोग नहीं करना है। साथ में उस तरह के बहुत इस तरह के पाउडर आते हैं प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन के, उसके या टेबलेट आती हैं, उनका उपयोग लास्ट स्टेज में आपको नहीं करना है। नहीं आपको कोई इस तरह के ज़्यादा एनाल्जेसिक या सुन करने वाले इंजेक्शन आप उस पशु को नहीं लगवाना है। लास्ट स्टेज में यदि ब्याने वाला है तब भी आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। कई बार पशु में यदि जिनको पता नहीं रहता है, पशु में डिलीवरी होने वाली है पाँच से सात दिन में और उनमें ड्यूराप्रोजन इंजेक्शन जो Prolapse में लगा देते हैं, जो हमने कई बार फील्ड में देखा है, तो उस स्थिति में नए वेटरनरीज का बात का ध्यान में रखें कि इस तरह के इंजेक्शन का उपयोग पंद्रह बीस दिन पहले यदि पशु में आप ब्याने वाला है तो बिल्कुल भी भूल कर भी ना करें। इस बात का आपको ध्यान में रखना है। साथ साथ में जो मैंने बताया कि गर्म युक्त चीज़ें आप अपने पशु को नहीं देनी है, ठंडी चीज़ें आप अपने पशु को दें, जिस प्रकार से हरा चारा है पशु को खिलाएं ताकि आपके पशु के लिए भी सेफ रहे। इस बात के साथ साथ में आप अपने पशु को अच्छा मिनरल मिक्सर, देखो मिनरल्स आप दे सकते हैं पशु को ताकि आप उस मिनरल्स में कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन्स मिलती रहे। जो भी आप अपने पशुओं को बाट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें आप 50 ग्राम पर डे के हिसाब से मिनरल मिक्सर पशु को जरूर देते रहना चाहिए, जो Prolapse शरीर आंवल दिखाते हैं उन पशुओं को। साथ साथ में यदि पशु नॉर्मल दिखा रहा है तो उस जगह पर आप ठंडे पानी का उपयोग करें, जितना हो सकता है आप ठंडा पानी उसके पीछे वाले भाग पर शरीर पर डालते रहें, पीछे वाले भाग पर, ताकि आपके पशुओं में जो Prolapse शरीर है उसमें संकुचन बना रहे तो वह दिखाई न दे। तो आप ठंडी पानी की बोतल फ्रीज से निकालें और उसके शरीर पर डाल दें, यदि नॉर्मल दिखा रहा है तो वो दिखाना बंद कर देगा। बहुत अच्छा है आपके पशु के लिए और नुकसान भी आपके पशु में नहीं करेगा।
ये तो आपको करना ही करना है। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके लिए एक, एक आयुर्वेदिक स्प्रे आता है, वह स्प्रे अपने पास ज़रूर रखना चाहिए। इस तरह के केस में जब भी यदि आपका पशु यदि शरीर दिखा रहा है तो उस स्थिति में आप उस स्प्रे का उपयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से नेचुरल का आता है Pop in spray, Pop in spray आता है नेचुरल का। ये Pop in Spray आप जब भी यदि पशु थोड़ा शरीर दिखाए उस पर आप पूरी पर स्प्रे कर सकते हैं। इस स्प्रे से क्या होता है कि जो शरीर दिखा रहा है वह सिकुड़ जाएगा और अंदर चला जाएगा। तो आप इस स्प्रे का उपयोग ज़रूर यदि आप अपने जिस तरह से पशु यदि शरीर दिखा रहा है तो इस स्थिति में आप इस स्प्रे का उपयोग करें और अपने पास एनी टाइम इस स्प्रे को रखना चाहिए ताकि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिले। एक तो ये स्प्रे रखना चाहिए। इसी के साथ साथ आप एक जो मैं पाउडर बता रहा हूँ वह भी आप उस स्थिति में उपयोग कर सकते हैं जो कि बेटर रिजल्ट मिलता है। जिस तरह से राजश्री का आता है Prolape Cure, आने के लिए बहुत इस तरह के पाउडर आते हैं, लेकिन जो Prolape Cure powder आता है, Prolape Cure powder ये साढ़े चार सौ ग्राम का एक पैकेट आता है। तो आपको डेढ़ सौ ग्राम पाउडर लेना है। डेढ़ सौ ग्राम पाउडर को लेकर के आप और चावल के मांड के साथ, यानी जो आप चावल करना है उसका जो मांड बचता है पानी सा, चावल के मांड के पानी के साथ घोल करके आप उस पशु को और उनमें आप 100 ग्राम क्या करना है कि 100 ग्राम आप देसी घी मिला लें और उसी के साथ आप मिक्स करके या बेसन भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। 100 ग्राम बेसन ले लिया, 100 ग्राम देसी घी ले लिया और चावल का मांड ले लिया और 150 ग्राम ये पाउडर ले, इन सभी को मिक्स करके जो भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें लगातार तीन दिन आप अपने पशु को ये खुराक भी खिला देनी चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा राहत आपके पशु को मिलती है, कोई नुकसान आपके पशु में नहीं करता है और Prolapse शरीर आंवल जो भी दिखा रहा है वह तुरंत रुक जाता है। और जो ये मैंने आपको बताया कि स्प्रे और एक पाउडर, ये किसी भी तरह के एंगल में यदि पशु आपका शरीर दिखा रहा है तो उस स्थिति में आप उन पशु में उपयोग कर सकते हैं, चाहे आपका पशु ब्याने वाला हो, बच्चा दे दिया हो या बीच में यदि Prolapse दिखा रहा हो तो सभी में आप ये सेफ रहते हैं। तब आप अच्छी तरह समझ गए तो वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहिए। थैंक्स, धन्यवाद।